Physiology of food Absorption, भोजन अवशोषण की कार्य की। भोजन के अंतर्ग्रहण एवं पाचन के पश्चात आहारनाल के द्वारा इसका अवशोषण किया जाता है, जिसमें पाचन के अंतिम उत्पाद आंतीय उपकला से गुजर कर रक्तधारा में प्रवेश करते हैं। अवशोषण की क्रिया निम्न विधियों द्वारा संपन्न होती है। पहला है विसरण, डिफ्यूजन। अणु एवं आयन उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन करते हैं। दूसरा है निष्क्रिय परिवहन, पैसिव ट्रांसपोर्ट। उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर अणुओं का गमन, साथ ही इसमें ऊर्जा का खर्च न होना। तीसरा है सक्रिय परिवहन, एक्टिव ट्रांसपोर्ट। निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर अणुओं का गमन और इसमें ऊर्जा खर्च होती है। फोर्थ है हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर द्वारा, द्रव स्थितिक दाब के द्वारा भी अवशोषण होता है। पांचवा है परासरण, ऑस्मोसिस। छठा है हाइड्रोट्रोफी द्वारा। हाइड्रोट्रोफी में अघुलनशील पदार्थ पहले पित्त लवणों के संपर्क में आने पर घुलनशील हो जाते हैं। और सातवां है विद्युत प्रभाव द्वारा, ऋणायन एवं धनायन का गमन इनके द्वारा होता है। और आठवां है रासायनिक प्रभाव द्वारा। अवशोषण के दौरान कुछ रासायनिक क्रियाएं भी संपन्न होती है। भोजन का अवशोषण आहारनाल के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार से होता है। सबसे पहले चर्चा करते हैं मुख गुहा में अवशोषण। सामान्यतः मुख गुहा में भोजन के किसी भी अंश का अवशोषण नहीं होता, लेकिन कुछ अमीनो अम्लों, हार्मोन्स एवं औषधियों का अवशोषण किया जाता है। दूसरा है आमाशय द्वारा अवशोषण। आमाशय में अवशोषण काफ़ी सीमित मात्रा में होता है। आमाशय से जल, ग्लूकोज एवं एल्कोहल का अवशोषण किया जाता है। ये पदार्थ आमाशय की भित्ति से अवशोषित होकर सीरीय रुधिर अर्थात वीनस ब्लड में प्रवेश करते हैं। तीसरा आंत्र द्वारा अवशोषण। छोटी आंत में पचे हुए भोजन का 90% तक अवशोषण किया जाता है। आंत की म्यूकोसा में वृत्ताकार वलनों एवं रसांकुर अर्थात विलाई के कारण अवशोषण हेतु आधार तल बढ़ जाता है। साथ ही रसांकुरों की उपकला कोशिकाओं में अनेक सूक्ष्म अंकुर अर्थात माइक्रोविलाई पाए जाते हैं, जिनके कारण अवशोषण हेतु आधार तल 600 गुणा बढ़ जाता है। प्रत्येक विलाई में रक्त केशिकाओं का जाल उपस्थित होता है। इसके मध्य में एक लैक्टियल वाहिनी पाई जाती है और लैक्टियल वाहिनी से वसा का तथा रक्तवाहिनी द्वारा प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट का अवशोषण होता है।
लघु आंत द्वारा लगभग सभी भोज्य पदार्थों का अवशोषण किया जाता है। सबसे पहले चर्चा करते हैं कार्बोहाइड्रेट का अवशोषण। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद glucose, fructose, galactose, mannose, arabinose है। ये मोनोसेकेराइड्स जल में घुलनशील होते हैं, अतः इनमें विसरण एवं परासरण की क्रिया होती है। मोनोसेकेराइड्स के अवशोषण की दर galactose is more than glucose is more than fructose is more than mannose is more than xylose and xylose is more than arabinose के क्रम में होती है। आंतीय गुहा में, आंतीय उपकला में फ्रक्टोज का अवशोषण निर्विघ्न विसरण के द्वारा होता है, जबकि ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज का अवशोषण द्वितीयक सक्रिय परिवहन द्वारा होता है, जो Na plus के साथ युग्मित होता है। उपकला कोशिकाओं से रक्त में कार्बोहाइड्रेट की प्रविष्टि निर्विघ्न विसरण के द्वारा होती है। ग्लूकोज के अवशोषण की दर रक्त में ग्लूकोज के रक्त से स्तर जो है उससे प्रभावित नहीं होती है। और इसके लाइनर डायग्राम आप लोगों को पीडीएफ में शेयर किए जा चुके हैं। प्रोटीन का अवशोषण, पाचन के पश्चात प्रोटीन की अधिकांश मात्रा अमीनो अम्लों में रूपांतरित हो जाती है तथा इनका अवशोषण लघु आंत में होता है। आंत में अमीनो अम्लों का अवशोषण अग्र आंत्रयोजनी सिरा एंटीरियर मेसेंट्रिक वेन द्वारा होता है। यहाँ से अमीनो अम्ल यकृत निवाहिका उपतंत्र द्वारा यकृत में ले जाए जाते हैं। प्राकृतिक अमीनो अम्लों की अवशोषण दर उनके प्रकाशीय समावयवों की तुलना में अधिक होती है। अमीनो अम्लों का अवशोषण चयनात्मक रासायनिक विधि द्वारा होता है। डी अमीनो अम्ल निष्क्रिय परिवहन के द्वारा अवशोषित होते हैं, जबकि एल अमीनो अम्लों का परिवहन एवं अवशोषण सक्रिय परिवहन के द्वारा होता है। कई बार डाइपेप्टाइड एवं ट्राइपेप्टाइड एवं संपूर्ण प्रोटीन भी अवशोषित हो जाते हैं, जो आंतीय उपकला कोशिकाओं में अमीनो अम्लों में रूपांतरित हो जाते हैं। उपकला कोशिकाओं से रक्त केशिकाओं में इनका स्थानांतरण सामान्य विसरण द्वारा होता है। और नवजात जो शिशु होते हैं उनमें प्रोटीन की अवशोषण की दर वयस्क की तुलना में अधिक होती है। तीसरा है वसाओं का अवशोषण, Absorption ऑफ लिपिड्स। वसा का मुख्य पाचन अग्न्याशय लाइपेज की क्रिया द्वारा होता है। इस एंजाइम के कारण दो वसीय अम्ल में मोनोग्लिसराइड का निर्माण होता है और इसकी अभिक्रिया जो है इस प्रकार से लिखी जाएगी। Triglycerides convert into monoglyceride plus two fatty acids in the presence of lipase. आमाशय से छोटी आंत में प्रवेश करने वाली ट्राइग्लिसराइड्स जल में अघुलनशील होती है तथा वसा की बड़ी बूंदों के रूप में समूहित रहती है। लाइपेज द्वारा उत्पन्न उत्पाद भी जल में घुलनशील होते हैं। इस समस्या का समाधान पित्त लवणों द्वारा किया जाता है। पित्त लवणों के दो प्रभाव होते हैं। पहला है पायसीकरण या इमल्सिफिकेशन। वसा के पायसीकरण के कारण वसा की वृहद बूंदों का समूहन नहीं हो पाता। और दूसरा है मिसेल्स निर्माण। पित्त लवण वसीय अम्ल मोनोग्लिसराइड्स के साथ क्रिया करके जल में घुलनशील मिसेल्स का निर्माण करते हैं। पायसीकरण के कारण वसा के पाचन दर में तो वृद्धि होती है, लेकिन अवशोषण में वृद्धि मिसेल्स के निर्माण के कारण होती है। और इसका पूरा डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन आपको पीडीएफ में शेयर किया जा चुका है। मिसेल्स के सभी अणुओं में के ध्रुवीय सिरे बाहर की ओर निर्देशित रहते हैं, जबकि अध्रुवीय सिरे मिसेल्स के केंद्रीय भाग को बनाते हैं। हालांकि वसीय अम्ल मोनोग्लिसराइड्स आंतीय गुहा से आंतीय उपकला में प्रवेश करते हैं, जबकि उपकला कोशिकाओं से अंतराली तरल में ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल के रूप में निर्मुक्त होते हैं। अर्थात इस परिवहन के दौरान वसीय अम्ल मोनोग्लिसराइड्स आपस में मिलकर ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल में रूपांतरित होते हैं तथा यह संश्लेषण स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होता है, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिकाओं में होता है। अंतर्द्रव्यी जालिकाओं अर्थात एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्जी काय द्वारा रूपांतरित होते हुए ये कोशिका झिल्ली के साथ मिल जाते हैं तथा वसा की बूंदें निर्मुक्त हो जाती है, जिन्हें काइलोमाइक्रोन कहते हैं, तथा इन काइलोमाइक्रोन का परिवहन लैक्टियल के द्वारा होता है। उसके बाद में फोर्थ टॉपिक है विटामिन्स का अवशोषण। वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई, के का अवशोषण वसा के समान ही होता है, जबकि जल में घुलनशील विटामिन का अवशोषण विसरण या वाहक अणुओं की सहायता से होता है। हालांकि विटामिन बी ट्वेल्व एक बड़ा आवेशित अणु है जो अवशोषण से पहले इंट्रिंसिक कारक अर्थात आंतरिक कारक के साथ बंधित होता है। यह कारक आमाशय में स्रावित होता है। इस कारक के कारण, इस कारक के बाद विटामिन का यह अणु छोटी आंत की उपकला कोशिकाओं के साथ बंधित हो जाता है तथा इसका अवशोषण हो जाता है। और अंत में जल एवं खनिज का अवशोषण। कायम में जल सर्वाधिक मात्रा में होता है। प्रतिदिन लगभग 9000 ml जल छोटी आंत से गुजरता है, लेकिन वृहद आंत में केवल 500 ml जल ही पहुंचता है। <coughs> अर्थात 95% जल लघु आंत में अवशोषित हो जाता है तथा अधिकांश खनिजों का अवशोषण भी लघु आंत में हो जाता है। और अंत में टॉपिक है वृहद आंत में अवशोषण। वृहद आंत में सामान्यतः खाद्य पदार्थों का अवशोषण नहीं होता है। वृहद आंत में केवल जल का अवशोषण होता है। कुछ मात्रा में औषधियों तथा खनिज लवण भी इस भाग से अवशोषित किए जाते हैं, लेकिन इनका अवशोषण मंद गति से होता है। अवशोषण के अलावा वृहद आंत में श्लेष्मा का स्राव होता है। कैल्शियम, आयरन, भारी धातुएं एवं दवाइयों का उत्सर्जन तथा जीवाणुओं द्वारा सेलुलोज का पाचन भी होता है। Thank you.